यस सिक्स क्लास बेटा नेक्स्ट हम देखेंगे composting composting क्या होती है? ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं? ऑर्गेनिक मैटर को डीकम्पोज करते हैं डिके करते हैं। डीकम्पोज का मतलब ब्रेक डाउन करना स्मॉलर पार्टिकल्स में, ठीक है? ऑर्गेनिक मैटर में कौन कौन से आते हैं बेटा? प्लांट्स और एनिमल्स के मटेरियल्स। सो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं? इन ऑर्गेनिक मैटर को डीकम्पोज करते हैं अंडर कंट्रोल्ड कंडीशंस और उसको किसमें कन्वर्ट कर, कर देते हैं? मैन्योर में। मैन्योर क्या होता है? खाद, ठीक है। सो ये जो मैन्योर प्रिपेयर हुआ है उसे हम क्या बोलते हैं? कंपोस्ट। नाउ बेटा vermicomposting क्या होता है? देखिए जब भी जो कंपोस्ट है वो किससे प्रिपेयर होता है? By using special type of earthworm. अगर किसी अर्थवॉर्म स्पेशल टाइप के अर्थवॉर्म से अगर composting हुई है, खाद बना है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? vermicomposting बोलते हैं बेसिकली, ठीक है। इसमें जो स्पेशल टाइप का अर्थवॉर्म होता है वो क्या होता है? रेड वॉर्म होता है, ठीक है। रेड वॉर्म क्या करता है? ये जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है उसको खा लेता है और उसको डाइजेस्ट कर लेता है। फिर जो ये एक्सक्रीटा निकलता है ना, इनका जो एक्सक्रीटा जो कि मलमूत्र, जो इनसे निकलने वाली गंदगी होती है, एक्सक्रीटा जो होता है वही किसमें कंट्रीब्यूट करता है? composting में, कंपोस्ट में कंट्रीब्यूट करता है, उससे खाद बनता है, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक नॉलेज डेस्क देख लीजिए। यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है कि जो लैंडफिल एरिया का एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसमें ये इंद्रप्रस्थ पार्क जो है न्यू दिल्ली में ये बना है। यहाँ पर पहले बेसिकली लैंडफिलिंग हुई थी, ठीक है। ये एक लार्ज पार्क है जो कि डेवलप हुआ है on a landfill site. It houses the beautiful Vishwa Shanti Stupa in it. इस पर क्या बनाया गया है? विश्व शांति स्तूपा बनाया गया है, ठीक है क्लास। आई होप आपको क्लियर होगा। सो, ये जो composting और vermicomposting है बेटा, ये हम खुद से भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए कुछ एक्टिविटीज़ दिखाई हैं, ये हम अभी आगे देखेंगे।